नमस्कार दोस्तों, क्या आपके गुड़हल के पौधे की कलियाँ फूल बनने से पहले गिर जा रही हैं, पत्तियाँ सिकुड़ रही हैं, पत्तियों का साइज़ छोटा है, फूलों का साइज़ छोटा है, कलियों का साइज़ छोटा है, आपके पत्तियों का कलर ओरिजिनल गायब हो गया, ऐसा लग रहा है जैसे उसकी नसें दिख रही हैं। तो आज एक ऐसा बेहतरीन खाद लेकर आए हूँ जिसका अगर आप प्रयोग करते हैं तो आपका पौधा हमेशा स्वस्थ रहेगा, फूलों और कलियों से भरा रहेगा। कभी कभी ये भी होता है दोस्तों कि आप नर्सरी से पौधा खरीद के ले आते हैं, कुछ समय वह फूल देता है, उसके बाद अचानक से उसकी ग्रोथ गायब हो जाती है, फूल देना तो बंद ही कर देता है और उसके बाद कुछ समय बाद वह अचानक से सूख जाता है। इस कंडीशन में आ, अगर आप मेरे इस खाद को डालते हैं उस पौधे में तो ग्रोथ कतई नहीं रुकेगी दोस्तों, और फूलेगा फलेगा और बहुत अच्छे साइज़ के फूल आएँगे दोस्तों। एक बार इस खाद का प्रयोग करिए, लेकिन इस खाद का प्रयोग करने से पहले इस प्लांट से रिलेटेड कुछ ज़रूरी जानकारी है जिसको हम शेयर आपसे कर लेंगे, उसके बाद ही खाद डालना बताएँगे, क्योंकि कोई भी काम करने का एक तरीका होता, एक सलीका होता है, ठीक है। मतलब ये कि अगर आप खाद डालने जा रहे हैं जिस पौधे में, उस पौधे से रिलेटेड आपको जानकारी रखनी पड़ेगी, तब जाके अगर आप कोई खाद डालते हैं तो वह खाद सूट करेगा। अगर आपको जानकारी नहीं है उस पौधे के बारे में और खाद डालते हैं तो सूट करने के बजाय उल्टे आपके पौधे को नुकसान ही पहुंचाएगा और आपका पौधा अचानक से सूख जाएगा, ठीक है दोस्तों। अगर आप चाहते हैं कि आपका पौधा हमेशा हरा भरा रहे, हमेशा फूलों और कलियों से लदा रहे, हमेशा आप, आपका पौधा स्वस्थ रहे, तो उसके लिए आप मेरा वीडियो अच्छे से देखिएगा और समझिएगा, ठीक है। तो चलिए हम केयर टिप्स पहले शेयर कर लेते हैं, उसके बाद हम खाद बताते हैं, ठीक है दोस्तों। तो बता दें कि पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए जो गुड़हल का पौधा होता है या जो भी फूल वाले पौधे होते हैं, उन्हें कम से कम आठ से नौ घंटे की धूप दिखाइएगा, क्योंकि फूल वाले पौधे उन्हें धूप बहुत ही प्रिय होता है। अगर आप उन्हें ऐसी जगह रख देते हैं जहां एक दो घंटे की धूप लगेगी, वह पौधा अपनी ग्रोथ भी गंवा देगा। अगर भूले भटके कलियां आ भी जाती हैं तो कलियां फूल बनने से पहले गिर जाती हैं दोस्तों। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि जो भी फूल वाले पौधे हों, फल वाले पौधे हों, उन्हें आप पूरा पूरे दिन की धूप दिखाइए ही दिखाइए। अगर नहीं दिखा सकते हैं पूरे दिन की तो कम से कम आठ से नौ घंटे की धूप दिखाइए, ठीक है। और ख़ास तौर से ठंडियों में, अगर गर्मियाँ चलती हैं तो चार पाँच घंटा भी काफ़ी होता है, लेकिन गर्मियों में आठ से नौ घंटा बहुत ही ज़रूरी है, तब जाके आपके पौधे स्वस्थ रहते हैं। अगर हम उन्हें सेमी शेडी एरिया में रखते हैं तो वह धीरे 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 अपनी ग्रोथ गंवाते हैं, उसके बाद अचानक से ख़राब हो जाते हैं। अगला केयर टिप्स की हम बात करें दोस्तों, तो जो पौधे होते हैं गमले की, उनको तो उनकी मिट्टी को ताकतवर बनाने के लिए हमें समय समय पर मिट्टी की खुदाई करनी पड़ती है, यानी कि महीने में दो बार आप मिट्टी की खुदाई करिए, जिससे ये होगा कि मिट्टी की उर्वरा शक्ति बढ़ जाएगी तो पौधे का समुचित विकास होगा। अगर आप मिट्टी की खुदाई नहीं करते हैं तो आपका पौधा कतई ग्रोथ नहीं करेगा। अगर भूले भटके कलियाँ आ भी जाती हैं तो वो भी नहीं फूल बनेंगी दोस्तों, ठीक है। तो मिट्टी की खुदाई का चलिए हम महत्व आपको बता देते हैं। मिट्टी की खुदाई से ये फ़ायदा होता है, अगर आपकी मिट्टी के अंदर कोई कीड़े मकोड़े कुछ भी हो समस्या तो आपको समय रहते पता चल जाता है। कभी-कभी जड़ें खराब होती हैं तो भी पता चल जाता है। और मिट्टी की खुदाई से ये फ़ायदा होता है कि अगर आपका गमला रूट बाउंड हो रहा है, यानी कि हद से अधिक जड़ें फैल गई हैं, तो हमें समय रहते पता चल जाता है, तो हम उसका समय से दोबारा रिपोर्टिंग कर लेते हैं, या कीड़े रहते हैं तो उसका समय रहते हम इलाज कर लेते हैं, जिससे हमारे पौधे स्वस्थ रहते हैं और अच्छे से फूल और कलियाँ देते हैं। और अगला फ़ायदा ये होता है कि हम मिट्टी की खुदाई करते हैं तो मिट्टी थोड़ी ढीली हो जाती है, जिससे सूर्य की किरणें मिट्टी पर पड़ती हैं तो मिट्टी की जो जड़ें हैं ना उनको ऑक्सीजन मिल जाता है, जिससे वो अपनी ग्रोथ को अच्छे से फैलाती हैं। जब जड़ें फैलती हैं तो उसके ऊपर ही अच्छी कलियाँ आती हैं, अच्छे फूल आते हैं दोस्तों, ठीक है। तो मिट्टी की खुदाई का अपने आप में बहुत फ़ायदा होता है और मिट्टी ढीली भी हो जाती है। और ढीली मिट्टी में ही जो खाद आप डालेंगे वह सूट करेगा। अगर वही टाइट मिट्टी में आप डालेंगे तो खाद इधर उधर उधर अटका रह जाएगा, आपके पौधों को सूट करेगा ही नहीं, ठीक है। उसके बाद अगला बहुत ही ज़रूरी महत्वपूर्ण काम क्या है कि अपने पौधों को जब भी आप पानी दीजिएगा तो चेक करके दीजिएगा। ओवर वाटरिंग का शिकार अपने पौधों को न बनाइएगा। कभी-कभी ये होता है कि हम समझ नहीं पाते हैं, अपने पौधों को ओवर वाटरिंग का शिकार कर देते हैं, जिसके वजह से हमारे पौधे धीरे-धीरे करके ख़राब हो जाते हैं दोस्तों। तो इस बात का ख्याल रखिएगा कि अपने पौधों को कभी भी ओवर वाटरिंग ना करिएगा। जब लगे कि मिट्टी सूख गई है तब जाके उसमें पानी डालिएगा। और पानी डालने का एक तरीका और होता है कि जब भी पौधों को पानी दीजिएगा तो शावरिंग करते हुए दीजिएगा। उससे ये फ़ायदा होगा कि पौधे के ऊपर कोई कीड़े मकोड़े चींटियाँ रहेंगी तो पानी के प्रेशर से वह धुल जाएँगी और नालियों में बह जाएँगी दोस्तों। तो ये फ़ायदा होता है। तो और एक फ़ायदा और होता है, जब हम शावरिंग करते हुए पानी डालते हैं तो पौधे की पत्तियों पर अगर धूल मिट्टी वगैरह भी बैठे रहते हैं तो वो भी साफ़ हो जाते हैं। जब पत्तियाँ साफ़ होती हैं तो उनकी पोर्स खुल जाते हैं, जिससे उनका अच्छे से विकास होता है। जब पोर्स खुल जाते हैं तो वह बहुत अच्छा फूड बनाते हैं, ठीक है। तो इस बात का आप ख्याल रखिएगा। अगला काम क्या करना है कि समय समय पर अपने मिट्टी के अंदर नीम खली, नीम आयल या फंगीसाइड पाउडर डालना ना भूलें। महीने में एक बार आप ज़रूर डालें। इससे ये होता है कि मिट्टी के अंदर अगर कोई कीड़े मकोड़े कुछ भी हों तो उनसे निजात मिल जाता है। अभी हम अपने वीडियो में आपको एक कीड़ा दिखाएंगे भी कि खुदाई के दौरान मुझे प्राप्त हुए हैं, ठीक है दौरान, ठीक है दोस्तों। तो आप ये करिएगा कि समय समय पर मिट्टी के अंदर आप फंगिसाइड या नीम खली ज़रूर डालिएगा। और पौधे के ऊपर समय समय पर नी, नीम ऑयल का या एक चम्मच का चौथाई हिस्सा शैम्पू ले लीजिएगा, ठीक है। इन दोनों में से कोई एक लेकर अपने पौधों के ऊपर छिड़काव कर दीजिएगा। इससे ये होगा कि आपके पौधे अच्छे से नहा लेंगे तो कीड़े मकोड़े जो होंगे उनका सर्वनाश हो जाएगा। अगर ये भी नहीं कर सकते हैं तो आपके घर में ये जो व्रत में नमक खाया जाता है ना, सेंधा नमक, उसका लीजिएगा एक चम्मच का चौथाई हिस्सा लेकर दो लीटर पानी में घोल लीजिएगा, अपने सारे पौधों के ऊपर छिड़काव कर दीजिएगा। ए टू जेड जो भी फूल वाले पौधे हों सबके ऊपर छिड़काव कर दीजिएगा, सारे कीड़े मकोड़े चींटियों का नाश हो जाएगा दोस्तों। ये फ्री का है और इसका कोई चार्ज नहीं लगता है। अगर इतना आप कर लेते हैं तो आपके पौधे बहुत स्वस्थ रहते हैं, क्योंकि ये कलियों का रस चूस लेते हैं, कीड़े मकोड़े चींटियाँ पत्तियों का रस चूस लेते हैं, ब्रांच का रस चूस लेते हैं, जिसकी वजह से अचानक से पौधा सूख जाता है। तो हमें समय समय पर उसका छिड़काव करना चाहिए, ठीक है। अगर आप महीने में दो बार कर देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा दोस्तों, क्योंकि ठंडी का मौसम स्टार्ट हो गया है और पौधे पर बहुत ज़्यादा कीड़े मकोड़े लग रहे हैं, चींटियाँ लग रही हैं, हद से अधिक लग रही हैं। तो आप चाहते हैं कि आपके पौधे पर ये कीड़े मकोड़े चींटियाँ ना लगें तो आप समय समय पर छिड़काव करते रहिएगा, ठीक है। उसके बाद अगला काम क्या करना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है दोस्तों, मिट्टी अच्छी तैयार करिएगा, ऐसी मिट्टी जिसमें आप पानी डालें और छन के निकल जाए। भुरभुरी मिट्टी ही आप पौधों के लिए तैयार करिएगा। भुरभुरी मिट्टी में जड़ें अच्छे से फैलती हैं, जिससे पौधे का उचित विकास होता है। और भुरभुरी मिट्टी में पानी का ठहराव भी नहीं होता। जब पानी का ठहराव होता है तो पौधे खराब हो जाते हैं। तो मिट्टी हमेशा भुरभुरी लेना है। तो चलिए हम खाद डालना बताते हैं, और बीच बीच में और भी कुछ याद आ गया तो आपसे बता देंगे। तो इसी पौधे में मुझे खाद डालना है दोस्तों। तो खाद डालने से पहले एक महत्वपूर्ण आपको काम करना है कि आपके पौधे की जो गमले की मिट्टी है उसके ऊपर जो सूखे पत्तियाँ हों, अगर घास वगैरह हों तो उनको हटा दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। उनको इसलिए हटा दीजिएगा क्योंकि वो पौधे की मिट्टी के अंदर अगर वो रहेंगे तो कीड़े मकोड़े उत्पन्न हो जाएंगे पौधे में। तो उन सब की साफ़ सफाई कर लीजिएगा। अगर घास वगैरह हो तो उनको भी उखाड़ के फेंक दीजिएगा। क्यों? क्योंकि वो पौधे की एक्स्ट्रा एनर्जी को ले लेंगी, जिससे हमारे पौधे के विकास में बाधा, एक तो बाधा आती है, एक तो ये गमले में मिट गमले में लगा हुआ है पौधा और इसकी मिट्टी सीमित है और इसी में खरपतवार भी हम छोड़े रहेंगे तो पौधे की एनर्जी लेंगे ही ना। तो ये सब चीज़ें हटा दीजिए और जितने भी सूखे पत्तियाँ, पीले पत्तियाँ जो भी हो भैया, उसको आप मिट्टी में से भी हटा दीजिए और ब्रांच के ऊपर से भी हटा दीजिए। उसके बाद आप मिट्टी की प्रॉपर तरीके से खुदाई करिएगा ताकि आप जो भी खाद डालें, चाहे वह ऑर्गेनिक हो चाहे वह रासायनिक हो, वह प्रॉपर तरीके से सूट करे पौधों को और पौधे आपके बहुत अच्छे से ग्रोथ करें, ठीक है।
तो अगर आप ऑर्गेनिक खाद डालते हैं तो महीने में दो बार, तीन बार, चार बार, दस बार डालिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर रासायनिक खाद डालते हैं तो महीने में एक बार डालिएगा। रासायनिक खाद जानते हैं किसे कहते हैं? जो मार्केट से यूरिया, डीएपी, पोटास, वो रासायनिक होता है। और ऑर्गेनिक खाद होता है जैसे हमारे किचन से निकलता है, उससे हम बनाते हैं, वो ऑर्गेनिक खाद होता है, ठीक है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो ऑर्गेनिक खाद आप कई बार डाल सकते हैं, रासायनिक खाद एक बार डालिएगा। उसके बाद ऐसे हाथों से जो भी मिट्टी के टुकड़े होंगे उनको फोड़ लीजिएगा, उसके बाद तब आप खाद डालिएगा। तो ये देख सकते हैं तो दोस्तों, ये सड़ी हुई गोबर की खाद है, इसको मैं डाल रही हूँ क्योंकि इस पौधे की ग्रोथ थोड़ी सी रुकी हुई है और फूल आना भी बंद हो गया है। तो अगर मैं इसमें डालती हूँ तो बहुत कम समय में मुझे फूल भी प्राप्त होंगे और ग्रोथ भी आने लगेंगे और पौधे का समुचित विकास होगा। अगर लग रहा है कि आपके भी पौधे की ग्रोथ नहीं हो रही है, फूल नहीं आ रहे हैं, कलियाँ फूल बनने से पहले गिर जा रही है, मरोड़ रोग है, पत्तियाँ पीली हैं, पत्तियाँ जल जा रही हैं, उस हालत में आप सड़ी हुई गोबर की खाद डालिए। इसका कोई भी लिमिटेशन नहीं, आप चाहे जितना डालिए, ठीक है, आपका पौधा अच्छे से सूट करेगा, पौधे को जलाता नहीं है। सड़ी हुई गोबर की खाद बहुत ही इफेक्टिव होता है। महीने में दो बार तीन बार डालिए अगर आपके गमले में स्पेस है तो, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है दोस्तों। आपके पौधे का समुचित विकास करता है ये सड़ी हुई गोबर की खाद, बहुत ही अच्छा होता है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो आप इसको ज़रूर डालिए। इसको आप हर तरह के पौधे में डाल सकते हैं, चाहे इंडोर हो आउटडोर हो, कोई भी फूल फल कुछ में भी डालिए। उसके बाद मैंने ये नीम खली डाल रही हूँ दोस्तों, इसलिए कि मेरे पौधे की मिट्टी में कीड़े मकोड़े थोड़े लग गए हैं, तो उससे बचाव करने के लिए मैं ये ये डालना पड़ रहा है। तो ये तीन चम्मच के करीब मैं डालूँगी, आप चाहें तो चार पाँच भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं तीन चम्मच के करीब इसलिए डाली हूँ दोस्तों क्योंकि मेरा गमला बड़ा है, तो आप अपने गमले के अनुसार डालिएगा। गमला छोटा है तो एक इंच, अरे सॉरी एक चम्मच, थोड़ा सा बड़ा है तो दो चम्मच, एकदम बड़ा है तो आप चार चम्मच तीन चम्मच डाल दीजिएगा। तो देखिए दोस्तों ये कीड़ा है, इसी में से टहलते हुए निकल के आ रहा है। तो ऐसे ऐसे कीड़े बहुत टहल रहे हैं मेरे इस पौधे में, और ये अगर ऐसे ही पौधे में लगे रहेंगे तो पौधे की जो जड़ें हैं उन्हें ये खाने लगेंगे, जिससे विकास में बाधा अवरोध होने लगते। देखिए दोस्तों एक इधर भी भग रहा है, तो मेरे इस पौधे में बहुत कीड़े भरे पड़े हैं, तो जिसका समाधान करने के लिए मुझे ये डालना पड़ रहा है। तो आप भी ज़रूर डालिए दोस्तों, ठीक है। अगर आप डाल देते हैं तो हर तरह के कीड़ों को मार फेंकेगा। उसके बाद मैंने ये एप्सम सॉल्ट या जो मिट्टी को एसिडिक बनाता है, इसको अगर आप डाल देते हैं तो आपकी मिट्टी एसिडिक होगी। जब मिट्टी एसिडिक होती है तो पौधे का बहुत अच्छे से ग्रोथ होता है, तेज़ी से आपका पौधा बढ़ता है। इसमें बता दें दोस्तों, फास्फोरस, सल्फेट, नाइट्रोजन, मैग्नीशियम बहुत ज़्यादा पाया जाता है। इसका नाम एप्सम सॉल्ट है। अगर आप ये नहीं कह पाएंगे तो आप अगर मार्केट जाते हैं तो वहाँ कहिएगा कि मुझे पौधों का नमक चाहिए, ठीक है, पौधों का नमक, एप्सम सॉल्ट, ये कह के मांगेंगे तो आपको इजीली मिल जाएगा। तो ये भी गमले के अनुसार डालिएगा, अधिक ना डालिएगा, ठीक है।
उसके बाद मैंने ये मेथी लिया हुआ, तो इसको मुझे भिगोए हुए चार दिन से ऊपर हो गया दोस्तों। मेथी इसलिए लिया है कि पौधे का अच्छे से ग्रोथ करता है। अगर पौधे की मिट्टी में कोई फंगस, कीड़े मकोड़े लग गए हैं तो उससे भी निजात मिलता है और ग्रोथ में भी बहुत अच्छा होता है दोस्तों। तो ये मैंने डेढ़ चम्मच के करीब लिया है, आप अपने अनुसार लीजिएगा। तो इसमें इतनी कड़ाहट होती है दोस्तों कि ये पौधे का बहुत अच्छे से विकास करता है। बारीक बारीक ऐसे फंगस होते हैं जिससे बचाने के लिए हम ये डाल रहे हैं दोस्तों। ऐसे तो मैंने नीम खली डाला है, लेकिन इसको भी डालना है क्योंकि ये ग्रोथ भी बढ़ाता है। जो पौधे की अगर रुकी हुई ग्रोथ है उसको भी ये तेज़ी से बढ़ाता है। तो ये मैंने किचन वेस्ट मटेरियल लिक्विड वाले पानी में मैंने ये मेथी का पानी डाल दिया है दोस्तों। तो जो मैंने ये पानी लिया था वह किचन का निकला हुआ पानी था, जो किचन की सब्जियों का, फलों का होता है ना, वही ये पानी था। उसी में मैंने ये मेथी का पानी डाल के इसको दोगुनी ताकत वाला खाद बना दिया। अब इसमें मैं गुड़ डालूँगी। गुड़ डालने से ये होगा दोस्तों कि इसकी ताकत और दोगुनी हो जाएगी, जिससे ग्रोथ बहुत ज़्यादा बढ़ने लगेगा। तो देख सकते हैं कि मैंने कितना बड़ा टुकड़ा लिया है, तो आप भी इससे छोटा भी ले सकते हैं अगर आपका छोटा गमला है। तो मेरा ये चौबीस इंच का गमला है जिसमें मुझे डालना है। तो ये दो लीटर से थोड़ा कम पानी है, उसमें मैं ये छोटा टुकड़ा ऐसे हाथों से मसल के और डाल दे रही हूँ दोस्तों। तो ये भेली मेरा ख़राब हो चुका, तो फेंकने से अच्छा आप पौधों में डालिए, लेकिन मात्रा भेली का कम रखिएगा अगर आपको मैनेजमेंट नहीं पता है तो, नहीं तो कीड़े भी उत्पन्न हो जाएंगे मिट्टी में और चींटियाँ भी उत्पन्न हो जाएंगी। मात्रा कम रहेगा तो कोई चीज़ भी उत्पन्न नहीं होगा, बहुत अच्छा आपके पौधे का विकास होगा दोस्तों। तो जो पौधा कभी ग्रोथ ना करता हो उसमें आप ये आ, मेथी का पानी, गुड़ का पानी और जो किचन वेस्ट मटेरियल निकलता उसका पानी आप डाल के देखिए, और जो मैंने खाद बताया उसको आप डाल के देखिए, देखिए कितना तेज़ी से आपका पौधा विकास करेगा दोस्तों, ठीक है। अभी मैं एक चीज़ और दिखाऊंगी कि एक मुझे सूखा हुआ फूल मिला, उसमें भी देखिएगा दोस्तों कि कितने कीड़े लगे हुए हैं दोस्तों। तो बार बार मैं ये हर वीडियो में समझाने की कोशिश करती हूँ कि फूल हटाइए, तो मैं वीडियो को जब लास्ट कर रही थी तो मुझे वह मिला है दोस्तों, ठीक है। तो ऐसे कर कर के देखे हैं कि मेरे पौधे का पूरा, पौधे की मिट्टी का पूरा पानी सोख लिया है। तो आप भी ऐसे मिट्टी भी तैयार करिएगा, और जो जो मैंने आज आपको अपनी वीडियो में बताया उस उस बात का ख्याल रखिएगा। देखिए आपका पौधा ग्रोथ करेगा, कभी आपका पौधा बीमार नहीं होगा। तो आप देखिए दोस्तों मेरे हर पौधे की पत्तियां कितनी स्वस्थ हैं और फूल तो इस पर हमेशा आती रहती हैं। लेकिन देखिए हमेशा फूल आती हैं, लेकिन आप समय समय पर ख्याल भी रखिएगा, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, नहीं तो बहुत जल्दी बीमार भी पड़ता है। गुड़हल का ही पौधा एक होता है और एक गुलाब, गुड़हल और गुलाब ही एक पौधे ऐसे होते हैं जो हमेशा बीमार रहते हैं। तो इन्हें विशेष देखभाल हमें समय समय पर करनी पड़ती है, अगर नहीं करेंगे तो कतई ये ग्रोथ नहीं करेंगे।
तो ये देखिए, मैं वीडियो जब लास्ट कर रही थी तो मुझे ये मिला सूखा हुआ फूल। इसमें इतने सारे मिली बग चिपके हुए हैं कि मेरे कैमरे पर नहीं दिख रहा है दोस्तों, क्योंकि शाम का समय है और थोड़ा सा छत पर काला काला दिख रहा है, लेकिन आप देखने की कोशिश ज़रूर करिए दोस्तों। तो दोस्तों, मेरी वीडियो पसंद आएगी तो please like, subscribe, comment and share ज़रूर करिएगा। आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो पसंद आई होगी तो प्लीज़ एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा और आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए प्लीज़ एक कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं उस टॉपिक पर आपके लिए न्यू वीडियो ला दूँगी। और नहीं तो मेरे और भी चैनल है उस पर भी आप जाके देख सकते हैं। इसलिए मेरा <clears throat> गुड़हल पर अधिक वीडियो रहता है, क्योंकि गुड़हल का पौधा ही अधिक बीमार होता है। गुड़हल ही ऐसा पौधा है कि जो सबको प्रिय है, सबके घरों में पाए जाते हैं। तो आपको किस टॉपिक पे चाहिए आप ज़रूर एक कमेंट करके बताइएगा। तो वीडियो को एंड करते हैं, रखते हैं, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। बाय।